हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? Environment and Ecology का ये जो सीरीज चल रहा है उसका आज हम डिस्कस करेंगे chapter 8 Animal Diversity in India. तो इस चैप्टर का आज हम पार्ट 1 डिस्कस करेंगे। तो अगर आप लोग ये सीरीज फॉलो कर रहे हैं तो आपको पता होगा Environment and Ecology का जो स्टेटिक पार्ट है इसका जो है ऑलरेडी 7 चैप्टर हम लोगों ने कवर कर लिए हैं, starting from the ecology, functions of the ecosystem, aquatic ecosystem, environmental pollution, environmental issue, renewable energy और बायोडाइवर्सिटी। तो इसका आज हम 8 चैप्टर डिस्कस करेंगे, 8वां चैप्टर। तो इसका जो है आज हम पार्ट 1 डिस्कस करेंगे। तो Environment and Ecology के जितने भी स्टेटिक पार्ट है इसको हम जो है डिटेल में डिस्कस करेंगे। किसी किसी चैप्टर में एक से भी ज्यादा पार्ट लग सकते हैं, लेकिन उसको हम डिस्कस करेंगे जरूर। इस सीरीज को इस तरीके से प्रिपेयर किया गया है, चाहे वो आपके प्रीलिम्स हो या मेंस हो, दोनों को यहाँ पे कवर करेगी। कुछ भी दूसरा सोर्स आपको यहाँ पे फॉलो करने की जरूरत नहीं है। तो देखिए यहाँ पे Environment and Ecology में जनरली मेंस हो, यहाँ पे या फिर प्रीलिम्स में भी काफी जो है आपको जो डायनेमिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन डायनेमिक क्वेश्चंस को रेसिप्रोकेट करने के लिए आपके पास स्टैटिक नॉलेज होनी चाहिए। जितना कोशिश करूंगा यहाँ पे अप टू डेट इंफॉर्मेशन देने के लिए, और जो भी डायनेमिक इंफॉर्मेशन है उसको भी मैं यहाँ पे रिलेट करने की कोशिश करूंगा, ताकि साथ ही साथ आपके स्टैटिक के साथ डायनेमिक पोर्शन भी यहाँ पे चलती रहे। अभी तक Environment and Ecology के जितने भी वीडियोस हम लोगों ने डिस्कस किए हैं, सारे के सारे वीडियोस को प्लेलिस्ट बना के मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, वहां से आप उसको फॉलो कर सकते हैं। और इस वीडियो का जो नोट है आपको हमारे वेबसाइट में फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने वेबसाइट का लिंक दे दिया है, वहां से आप उसको फॉलो कर सकते हैं। तो बहुत कुछ चीजें यहाँ पे हम सीखेंगे, तो इस वीडियो को एंड तक बिल्कुल देखते रहिएगा। और इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले ऐसे ही वीडियोस की नोटिफिकेशन इसी तरह आपको मिलते रहे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं कि Environment and Ecology में सबसे इंपॉर्टेंट जो होती है इकोलॉजिकल बैलेंस। तो यहाँ पे इकोलॉजिकल बैलेंस में हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया है कि जो भी यहाँ पे जीव जंतु होती है, प्राणी होती है, इसमें जो बायोटिक फैक्टर्स होती है या फिर जो एबायोटिक फैक्टर्स होती है, एक यहाँ पे रिलेशन बना के एक इकोलॉजिकल बैलेंस यहाँ पे बना के सब लोग यहाँ पे रहते हैं। थोड़ा सा भी यहाँ पे अगर गड़बड़ी हो गई तो इसका परिणाम बहुत ही खतरनाक हो सकता है। तो यहाँ पे नेचर को कंजर्व करने के लिए जो है यहाँ पे अलग-अलग संस्थाएं बनी हुई है। और दूसरी बात यहाँ पे एक है, यहाँ पे sustainable use of natural resources, यानी कि जो नेचुरल रिसोर्सेस है, यहाँ पे पेड़ पौधे हो गए, यहाँ पे बहुत ही जो टिम्बर हो गई, लकड़ी हो गई, यहाँ पे ये सब रिसोर्सेस को इस तरीके से यूज करनी चाहिए ताकि ये आपके डेवलपमेंट के काम में आए, दूसरी यहाँ पे एनवायरनमेंट की क्षति ना पहुंचे। यानी कि आपने अगर एक पेड़ काटा तो उसके जवाब में आपने दो यहाँ पे पौधे भी लगाए ताकि आने वाले 10 सालों में इस पेड़ को जो भी लॉस हुआ है ये दोनों पौधे जो है यहाँ पे पेड़ बन के उसको कॉम्पेंसेट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की जो अंतर्राष्ट्रीय संस्था जो नेचर की कंजर्वेशन और sustainable uses of natural resources की जिम्मेदारी लेती है, उसी को हम बोलते हैं IUCN, यानी कि international union for conservation of nature. तो ये संस्था क्या करती है, जितने भी यहाँ पे जीव जंतु हो गई, प्लांट हो गई, उनकी जो डेटा, उनकी जो यहाँ पे कंप्लीट डेटा है हो गई, यहाँ पे उसकी डेटा को गैदर करना, उसकी एनालिसिस करना, उसके ऊपर रिसर्च करना, अलग अलग यहाँ पे फील्ड प्रोजेक्ट्स, ताकि यहाँ पे जो है कौन सी जीव जंतु हो, प्लांट हो गई, यहाँ पे किस सिचुएशन में है, यहाँ पे क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्टेट में है, एंडेंजर्ड स्टेट में है, यहाँ पे वल्नरेबल स्टेट में है, कैसे स्टेट में है, तो इसके हिसाब से जो है यहाँ पे एडवोकेसी होती है, एक लॉबी होती है, और यहाँ पे एजुकेशन यहाँ पे प्रोवाइड करना इसका मेन मकसद है। तो IUCN का यहाँ पे इसका बहुत ही बड़ा कंट्रीब्यूशन जो है RedDataBook, तो रेड IUCN इसको रेड लिस्ट के हिसाब से भी जानते हैं, तो इसको जो है अलग-अलग जीव जंतुओं के यहाँ पे जो कंजर्वेशन, जो इसकी जो स्पीसीज की कंप्लीट रिकॉर्ड जो है RedDataBook में पाए जाते हैं। IUCN का जो हेडक्वार्टर है ये स्विट्जरलैंड में मौजूद है, जो मुख्य यहाँ पे न्याय, यहाँ पे जो मुख्यालय जो है स्विट्जरलैंड में मौजूद है। तो IUCN का RedDataBook, तो RedDataBook में जो है यहाँ पे जो भी यहाँ पे ऑलरेडी लुप्त हो चुके हैं या लुप्त होने के कगार पे हैं, जो भी जानवर यहाँ पे एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, यहाँ पे सब जीव जंतु की, यहाँ पे प्लांट की, यहाँ पे सब चीजों की यहाँ पे एक रिकॉर्ड रहती है, ताकि यहाँ पे जो एंडेंजर्ड मैमल्स हो गए, बर्ड्स हो गए, रेप्टाइल्स हो गए, अलग-अलग ग्रुप्स के जो यहाँ पे स्पीसीज हो गई, यहाँ पे सबको यहाँ पे जो है रखा गया है। तो RedDataBook में अलग-अलग कलर के पेजेस है, इसके बारे में भी आपको पूछा जा सकता है। पिंक पेजेस, तो पिंक पेजेस का मतलब है कि यहाँ पे क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज के बारे में मेंशन किया गया है। ग्रीन पेजेस, ग्रीन पेजेस में उन लोगों के बारे में मेंशन किया गया है जो पहले एंडेंजर्ड थी लेकिन अभी यहाँ पे थ्रेटन नहीं, यानी कि ये एक्सटिंक्ट होने की, यानी कि ये जो खत्म नहीं हो सकते, अभी यहाँ पे सेफ कंडीशन में है। तो ग्रीन पेजेस में उन जीव जंतुओं को यहाँ पे मेंशन किया गया है। तो इसको हम अगर डिटेल में डिस्कस करेंगे तो कैटेगरीज में आता है। तो IUCN ने क्या किया है, जो अलग-अलग जीव जंतु को यहाँ पे नौ अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड किए गए हैं। तो इस पार्ट में यहाँ पे हर जीव जंतु को किस रेट से डिक्लाइन हो रही है, यहाँ पे उस पर्टिकुलर स्पीसीज की पॉपुलेशन साइज कितनी है उसको देखा जाता है। कौन सी जियोग्राफिक डिस्ट्रीब्यूशन में रहती है, यहाँ पे टेम्परेट फॉरेस्ट में रहती है, ट्रॉपिकल एरियाज में रहते हैं, स्नो एरियाज में रहते हैं, यहाँ पे बहुत गर्म रेगिस्तान में रहते हैं, पानी में रहते हैं, ये अगर एम्फीबियन है तो कैसी है यहाँ पे उसको देखा जाता है। डिग्री ऑफ पॉपुलेशन किस रेट से उसको बढ़ रही है, डिस्ट्रीब्यूशन फ्रेगमेंटेशन, सब के हिसाब से यहाँ पे नौ अलग अलग भाग किए गए हैं। तो इसमें से जो थ्रेटेंड है, थ्रेटेंड को तीन पार्ट को इसको थ्रेटेंड बोल के रखा गया है। ये है क्रिटिकली एंडेंजर्ड, एंडेंजर्ड और वल्नरेबल। तो ये सब जो है इस, इन तीन कैटेगरी को थ्रेटेंड बोला जाता है। तो अभी हम इसके बारे में डिस्कस करते हैं ये जो नौ कैटेगरीज है। तो पहला कैटेगरी यहाँ पे एक्सटिंक्ट। एक्सटिंक्ट का यहाँ पे मतलब है कि ऑलरेडी जो यहाँ पे लुप्त हो चुकी है, डायनासोर्स ऑलरेडी लुप्त हो चुकी है, तो ये एक्सटिंक्ट, यहाँ पे कोई डाउट नहीं है कि डायनासोर अभी मौजूद नहीं है। एक्सटिंक्ट इन द वाइल्ड, तो यहाँ पे ये जानवर जो है बहुत ही ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे उसको जो है कैप्टिवेशन में रखनी पड़ेगी, यहाँ पे बहुत ही यहाँ पे क्रिटिकली स्टेट में है उन लोग को। अगर यहाँ पे उन लोग को खुला छोड़ दिया तो दो दिन में यहाँ पे खत्म हो जाएगी, तो उन लोग को बहुत ही क्रिटिकल स्टेट पे यहाँ पे रखा जाता है, तो इन लोग को बोला जाता है एक्सटिंक्ट इन द वाइल्ड. तो क्रिटिकली एंडेंजर्ड, तो क्रिटिकली एंडेंजर्ड, एंडेंजर्ड और वल्नरेबल, इसको आप एक एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। मान लीजिए कि 20 साल पहले एक जानवर की जो टोटल स्पीसीज की पॉपुलेशन 100 थी, अभी अगर सपोज 20 साल के बाद उनकी पॉपुलेशन अगर मान लीजिए 10 है, तो इसको हम बोलेंगे क्रिटिकली एंडेंजर्ड। और मान लीजिए कि 10 साल के बाद पहले 100 थी, 20 साल के बाद ये अभी 30 है उनकी जो उस पर्टिकुलर स्पीसीज की पॉपुलेशन, तो इसको बोलेंगे हम एंडेंजर्ड। और अगर मान लीजिए कि 50 उसकी पॉपुलेशन है 20 साल के बाद, तो इसको हम बोलेंगे वल्नरेबल। तो बेसिक डिफरेंस यही है कि क्रिटिकली एंडेंजर्ड कि एक्सट्रीमली क्रिटिकल स्टेट में है, एंडेंजर्ड मतलब क्रिटिकली एंडेंजर्ड और वल्नरेबल के बीच के सिचुएशन में है यहाँ पे, और जो वल्नरेबल थोड़ी सी यहाँ पे कम सेफ, कम यहाँ पे रिस्क में है, थोड़ी सी पॉपुलेशन इन तीनों, इन दोनों से ज्यादा है यहाँ पे। नियर थ्रेटन मतलब यहाँ पे जो है जो यानी कि 50 यानी कि 100 अगर 20 साल पहले थी तो ये लगभग 70 के आसपास है यहाँ पे, तो इसको आप ऐसा ले सकते हैं। लीस्ट कंसर्न मतलब यहाँ पे जो है ऐसा नहीं है कि नियर फ्यूचर में ये एक्सटिंक्ट हो सकते हैं। बेसिकली जो यहाँ पे अगर बात करेंगे, जो अगर जानवरों के बारे में ही बात करें, जो बेसिक स्पीसीज है हम जो घरों में पालते हैं, जो हाउस होल्ड यहाँ पे जो एनिमल्स की स्पीसीज हो गई, तो ये जो है लीस्ट कंसर्न है। डेटा डेफिशिएंट जो है यहाँ पे इसके बारे में जो है इसके रिस्क ऑफ एक्सटिंक्शन हो गई, इसके रिलेटेड कुछ भी डेटा नहीं मौजूद है। नॉट इवालुएटेड यानी कि ऐसे जो स्पीसीज को अभी तक इवालुएट नहीं किए गए हैं। तो ऐसे नौ कैटेगरीज है। तो इसको अगर हम लोग एक टेबुलर फॉर्म पे देखेंगे तो ये देखिए ऊपर जैसे जैसे जा रही है एक्सटिंक्शन के रिस्क बढ़ती जा रही है। तो सबसे ऊपर एक्सटिंक्ट लुप्त हो चुकी है, एक्सटिंक्ट इन द वाइल्ड यानी कि उनको कैप्टिविटी पे रखा गया, बहुत ही एक दो स्पीसीज बाकी है उन लोग को रखा गया यहाँ पे। रीजनली एक्सटिंक्ट, यहाँ पे रीजनल हिसाब पे एक जगह पे यहाँ पे एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, कुछ कुछ जगह पे मौजूद है लेकिन बहुत ही एकदम कम सिचुएशन में है, यहाँ कम इसकी पॉपुलेशन है। थ्रेटन कैटेगरीज में तीन आती है, ऐसे भी क्वेश्चन आपको पूछे जा सकते हैं, क्रिटिकली एंडेंजर्ड, एंडेंजर्ड और वल्नरेबल, इन तीन को थ्रेटन कैटेगरीज में बोला जाता है। तो इस पार्ट में हम थ्रेटन कैटेगरी के हिसाब से डिस्कस करेंगे। नियरली थ्रेटन आप लोगों ने समझ लिया है, यहाँ पे लीस्ट कंसर्न, डेटा डेफिशिएंट और नॉट एप्लीकेबल या फिर नॉट इवालुएटेड, यानी कि उन लोग को जो है यहाँ पे इवालुएट ही नहीं किए गए हैं। तो यहाँ पे अगर बात करेंगे IUCN के जो रेड लिस्ट ऑफ इंडिया, तो इंडिया में इन तीनों कैटेगरी जो है threaten category, critically endangered, endangered और वल्नरेबल स्पीसीज को यहाँ पे डिस्कस किया जाता है। तो इसको डिस्कस करने के लिए यहाँ पे जो इसमें लिस्ट कंटेन है, जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने यहाँ पे IUCN की बहुत ज्यादा मदद की है। तो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने यहाँ पे IUCN की कंजर्वेशन ऑफ नेचर के हिसाब से यहाँ पे सब लिस्ट यहाँ पे मौजूद कर दिया गया है। तो पहले कैटेगरी में हम डिस्कस करेंगे जो क्रिटिकली एंडेंजर्ड मैमल्स है। मैमल्स यानी कि जो जीव है यहाँ पे जो अपनी माँ का दूध पी के यहाँ पे बड़े होते हैं। तो हिमालयन ब्राउन बियर पहले अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे क्रिटिकली एंडेंजर्ड यानी कि बहुत ही कम है यहाँ पे। तो ज्यादातर यहाँ पे नेपाल, तिब्बत, नॉर्थ इंडिया और नॉर्थ पाकिस्तान में पाए जाते हैं। मेन यहाँ पे उनकी लॉस होती है, सुइटेबल हैबिटेट नहीं मौजूद है, या फिर जो प्रोसिक्यूशन बाय ह्यूमंस के यहाँ पे जो इसके वजह से भी उन लोग की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा कम होती आ रही है। तो आपको यहाँ पे पता लगेगा जब भी आप यहाँ पे डिस्कस करते जाएंगे, ये वीडियो आगे बढ़ती जाएगी, ज्यादातर यहाँ पे जो है सुइटेबल हैबिटेट ना होने की वजह से जो यहाँ पे फॉरेस्ट्री की लॉस हो रही है, एग्रीकल्चर की एक्सपेंशन हो रही है, ये एक रीजन होती है। यहाँ पे पोचिंग एक रीजन होती है, या फिर अन्य जीव जंतु के वजह से यहाँ पे होती है, या फिर उनको डिजीज के भी वजह से यहाँ पे उनकी पॉपुलेशन पे काफी इफेक्ट होते हैं। तो ये सब कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर्स है यहाँ पे। नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे जो क्रिटिकली एंडेंजर्ड मैमल कैटेगरी में यहाँ पे दूसरा पिग्मी हॉग। तो पिग्मी हॉग को बोला जाता है वर्ल्ड स्मॉलेस्ट वाइल्ड पिग, बहुत ही वाइल्ड स्मॉल है यहाँ पे, एकदम चूहे के साइज का है यहाँ पे। तो ये अभी सिर्फ आसाम के जो मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यहीं पे ही पाए जाते हैं। दूसरा यहाँ पे बात करेंगे जो अंडमान व्हाइट टूथ श्रिउ, एक चूहा जैसा ही है यहाँ पे, तो ये south Andaman island of India में पाया जाता है। तो ये जो है एक्टिव रहता है जनरली नाइट में। तो यहाँ पे ज्यादातर बीमारियों की वजह से या फिर जो यहाँ पे इस, इन लोग के तो पोचिंग नहीं होती, दूसरे जानवर इन लोग को जो है खा जाते हैं, इसके वजह से भी प्रॉब्लम्स होती है यहाँ पे। कोंडाना रेट, तो कोंडाना रेट जनरली इसको जो है श्रीहगर, जो आपने नाम सुना होगा महाराष्ट्र के पुणे में है, तो यहाँ पे श्रीहगर फोर्ट उस एरिया में श्रीहगर की जो प्लेट्यू है उस एरिया में पाया जाता है पुणे महाराष्ट्र के। तो ये ज्यादातर ट्रॉपिकल या फिर सब tropical dry deciduous forest में पाए जाते हैं कोंडाना रेट। नेक्स्ट यहाँ पे जो है लार्ज रॉक रेट, तो ये जो रॉकी एरियाज में ज्यादातर देखने को मिलता है, जो ईस्टर्न घाट है तमिलनाडु के, उसमें ज्यादातर पाए जाता है यहाँ पे। नामदफा फ्लाइंग स्क्वेरल, तो नामदफा ये नाम जो दिया गया है, जो नामदफा जो टाइगर रिजर्व है अरुणाचल प्रदेश में, ऐसे भी क्वेश्चन आपके बन सकते हैं कि नामदफा टाइगर रिजर्व यहाँ कहाँ पे मौजूद है, अरुणाचल प्रदेश में मौजूद है। तो इसको जो है फूड के लिए हंटिंग किया जाता है, ऐसे भी इसको जो है इसकी पॉपुलेशन जो है क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीच कैटेगरी तक पहुंच गई है। मालाबार सिवेट, तो मालाबार नाम से ही पता लगता है कि डेफिनेटली केरला एरिया में ही इसको पाए जाएंगे। तो पहले जो है ये एंडेमिक जो है एंडेमिक टू इंडिया इसको बोला जाता था और त्रावणकोर केरला एरियाज में इसको पाया जाता है। डिफॉरेस्टेशन हो गई, कॉमर्शियल प्लांटेशन हो गई, ये मेजर थ्रेट की वजह से ये जो है क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी तक पहुंच चुका है। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पे सुमात्रन राइनोसोरस। तो सुमात्रन राइनोसोरस और इंडियन राइनोसोरस जो आसाम के काजीरंगा में वन हॉर्न राइनोसोरस पाए जाते हैं, दोनों में डिफरेंस है, दोनों को आप कंफ्यूज मत कीजिएगा। सुमात्रन राइनोसोरस जो है काफी छोटा होता है, जो फाइव राइनोसोरस की स्पीसीज होती है सबसे छोटा होता है। यहाँ पे लगभग दो सींग आप मान सकते हैं, लेकिन इंडियन राइनोसोरस जो है इससे बड़ा होता है, एक ही सींग होता है यहाँ पे, आसाम के काजीरंगा में पाया जाता है। पोचिंग के लिए बहुत ही ज्यादा राइनोसोरस को मारे जाते हैं। लॉस ऑफ हैबिटेट, हैबिटेट नहीं होता है यहाँ पे, फ्लड के वजह से, एक्सीडेंट के वजह से इन लोग की जो है पॉपुलेशन कम होती जा रही है। कश्मीरी स्टैग, तो ये जो कश्मीरी स्टैग जो है यहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर की स्टेट एनिमल है। इसको जनरली हैबिटेट डिस्ट्रक्शन हो गई, over grazing by domestic livestock या फिर पोचिंग के वजह से भी स्टैग्स की यहाँ पे पॉपुलेशन जो है Kashmiri stag critically endangered state तक पहुंच चुकी है। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पे जो एंडेंजर्ड मैमल्स के बारे में। तो एंडेंजर्ड यानी कि जो क्रिटिकली एंडेंजर्ड से इन लोगों की पॉपुलेशन थोड़ी सी ज्यादा है। अक्सर आप लोगों को ये न्यूज में देखने को मिलते होंगे। जो एंडेंजर्ड स्पीसीज के बारे में हम लोगों ने अभी अभी डिस्कस किया, ज्यादातर ऐसे एनिमल्स हो गए यहाँ पे जो मैमल्स आपको बहुत ही कम सुनाई देंगे, लेकिन एंडेंजर्ड मैमल्स आपको सुनाई देंगे, लेकिन पॉपुलेशन इनकी काफी ग्रेजुअली कम होती आ रही है। तो अगर बात करेंगे पहले टाइगर, तो टाइगर इंडिया में यहाँ पे जो है लगभग जो रॉयल बंगाल टाइगर पूरे दुनिया का लगभग 75% जो रॉयल बंगाल टाइगर इंडिया में पाया जाता है। दूसरे देशों में इसकी पॉपुलेशन कम हो रही है, लेकिन इंडिया में ग्रेजुअली ये बढ़ती आ रही है। तो टाइगर जो है ये एंडेंजर्ड मैमल्स पे आती है। एशियाटिक लायंस जो है ज्यादातर गुजरात के गिर फॉरेस्ट में पाए जाते हैं। तो अगर देखेंगे आप 2018 में एक वायरस आई थी, कैनाइन वायरस, तो इसके वजह से भी काफी प्रॉब्लम हुई थी। लेकिन रिसेंटली कुछ टाइम पहले जो ministry of environment forest and climate change ने यहाँ पे बोला है कि लायंस की पॉपुलेशन ग्रेजुअली यहाँ पे बढ़ी है। तो मेनली यहाँ पे हैबिटेट डिस्ट्रक्शन हो गई, डिजीज के वजह से यहाँ पे जो डोमेस्टिक लायंस की पॉपुलेशन काफी जो है यहाँ पे उसका इफेक्ट पड़ता है।
रेड पांडा, लाल पांडा, अगर आप लोगों ने एक जो मूवी है जंगल बुक देखा होगा तो डेफिनेटली रेड पांडा जो ये कैरेक्टर है आप लोगों को याद रहा होगा डेफिनेटली। तो रेड पांडा को भी यहाँ पे मेंशन किया गया था जंगल बुक में। तो यहाँ पे जो है ज्यादातर रेड पांडा जो है टेम्परेट फॉरेस्ट ऑफ हिमालयास यानी कि ठंडी एरियाज में इसको पाए जाते हैं। सिक्किम, आसाम, नॉर्दर्न अरुणाचल प्रदेश, थोड़ी सी बर्फीली एरियाज में पाए जाते हैं रेड पांडा। बहुत ही छोटा सा यहाँ पे, बहुत ही खूबसूरत एक जानवर है। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पे गोल्डन लंगूर। तो गोल्डन लंगूर यहाँ पे देख सकते हैं एकदम गोल्डन कलर का है, इसका चेहरा जो है यहाँ पे ब्लैक कलर का है और गोल्डन इसके जो है यहाँ पे फार है, बहुत ही खूबसूरत है। यहाँ पे ये एंडेंजर्ड कैटेगरी में चला गया है। तो ज्यादातर वेस्टर्न आसाम जो ब्लैक माउंटेन्स ऑफ भूटान यहाँ पे पाए जाते हैं। डिफॉरेस्टेशन हो गई, ह्यूमन एनक्रोचमेंट की वजह से यहाँ पे इन लोग की पॉपुलेशन कम होती आ रही है। हिस्पिड हेयर जो है यहाँ पे southern foothills of central Himalayas में पाए जाते हैं, इसको आसाम रैबिट भी बोला जाता है। तो इसको जनरली इंक्रीज इन एग्रीकल्चर की वजह से, जो एग्रीकल्चर एक्सपेंशन की वजह से, फ्लड्स के वजह से, ह्यूमन डेवलपमेंट की वजह से इन लोग की पॉपुलेशन जो है, इन लोग का रहने लायक जगह यहाँ पे कम हो गई है, इन लोग की पॉपुलेशन इससे काफी कम हो गई है। नेक्स्ट बात करेंगे जो नीलगिरी ताहर, तो ये जो है स्टेट एनिमल ऑफ तमिलनाडु है। हैबिटेट लॉस हो गई, ओवर ग्रेजिंग, इलीगल हंटिंग, इन लोगों के इस, इस कारण की वजह से भी ऐसे जानवरों की जो पॉपुलेशन कम होती जा रही है। तो यहाँ पे देखिए एग्जाम्स में आपको ये नहीं पूछे जाएंगे कि भाई क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज में जो भी मैमल्स है उनके नाम लिखो। ऐसे स्कूल लेवल के क्वेश्चंस आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में नहीं पूछे जा सकते। जब भी ऐसे रिलेटेड कुछ टॉपिक हो गई ऐसे, या फिर मेंस में आपको कुछ टॉपिक से रिलेटेड मेंशन करना पड़ा, तो यहाँ पे क्रिटिकली एंडेंजर्ड, एंडेंजर्ड अगर इसको डिस्टिंग्विश करके आप लोगों ने ऐसे जो जानवर हो गई यहाँ पे, जो मैमल्स हो गई, जो भी हम डिस्कस करेंगे आने वाले टाइम में, तो ये सब के अगर नाम लिख देंगे तो एग्जामिनर को भी लगेगा कि आपने काफी यहाँ पे मेहनत की है, आपकी कॉन्सेप्ट क्लियर है, तो आपको एडिशनल मार्क्स मिलेंगे यहाँ पे। तो इस वीडियो में आज इतना ही डिस्कस करेंगे। जो भी बुक्स यहाँ पे मैंने रेफर किया है, शंकर आईएएस बहुत ही अच्छी बुक है यहाँ पे, और Environmental Studies बाय राजगोपालन ये बुक भी आप रेफर कर सकते हैं, बहुत ही अच्छी दोनों ही बुक है, कोई एक भी रेफर करेंगे तो चलेगा। तो यहाँ पे देखिए स्टैंडर्ड बुक्स की कुछ भी रिप्लेसमेंट नहीं होते, जितना मर्जी अच्छे से अच्छा आपको नोट्स मिल जाए, लेकिन बुक्स पढ़िएगा जरूर। दोनों ही बुक्स के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, वहां से आप उसको ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। अगर ऑनलाइन परचेज करेंगे तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे डिस्काउंट मिलेगा और आपकी टाइम की बचत होगी। तो पार्ट टू में हम डिस्कस करेंगे अलग-अलग कैटेगरीज जो हो गई यहाँ पे क्रिटिकल एंडेंजर्ड स्पीसीज की, यहाँ पे जो फिश हो गई, यहाँ पे रेप्टाइल्स हो गई, यहाँ पे बर्ड्स हो गई, बहुत इंपॉर्टेंट है, सबके बारे में यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो see you in the next video. और ये वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगा इसको प्लीज लाइक कीजिए, इसको सब्सक्राइब कीजिए, इसको शेयर कर दीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियोस बनाने के लिए हम लोग को बहुत ज्यादा मेहनत और रिसर्च की जरूरत होती है और आप लोग का सपोर्ट हम लोग को बहुत ज्यादा इंस्पायर करता है और भी हार्डवर्क करने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, देखते रहिए Study Rise, take care, thank you and जय हिंद।